जो एक्सरसाइज का सिक्स नंबर सम है, the first term and last term is seventeen and three fifty. First term और लास्ट टर्म दे रखी है, तो जैसा बोला जाए वैसे पहले कर लीजिए। ए हमारे पास कितना है, सेवनटीन है। लास्ट टर्म मतलब ए एन कितना दे रखा है, थ्री फिफ्टी दे रखा है। एंड कॉमन डिफरेंस उनका नाइन दे रखा है, मतलब डी हमारे पास कितना दे रखा है, नाइन दे रखा है। पूछ रहा है how many terms are there, इसमें कितनी टर्म्स हैं एंड their सम, और उनका सम कितना है। ये जो बात तीनों की हुई है इसमें कितनी टर्म्स हैं, मतलब एन कितना है, और जितनी भी टर्म्स है उनका सम कितना है, मतलब एस एन कितना है। तो एस एन निकालने के लिए सबसे पहले एन निकालना होगा। अब एन निकालने के लिए अब आप nth term formula easily use कर सकते हो, क्योंकि उसके लिए हमें ए चाहिए और डी चाहिए, दोनों अवेलेबल है, दोनों अवेलेबल है ना। तो ए भी हमें पता है, डी भी पता है, nth term फॉर्मूले से एन निकाल लीजिए। फॉर्मूला क्या है ये इधर लिखा पड़ा है, मैं नहीं लिखता, आप लिख लेना कॉपी पर, तो इसे मैं यूज़ कर रहा हूँ। ए एन कितना है, three fifty, three fifty is equal to A, A कितना है seventeen plus n minus one, n नहीं मालूम, n minus one d, d कितना है नाइन है। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये सेवनटीन इधर माइनस हो जाएगा, तो माइनस is equal to इसको आगे लिख लेते हैं, ठीक है, नाइन एन माइनस वन, इसे आगे लिख सकते हैं। इसे आप अंदर मल्टीप्लाई भी कर सकते हो, आपकी मर्जी है, दोनों काम हो जाएंगे, ठीक है। तो इनको माइनस किया, ये हमारे पास आया three thirty three is equal to nine n minus one. जो साथ में लगा होता डिजिट वो नीचे चला जाता है, दो तरीकों से होता है यहाँ पर, जहाँ तो एन को अंदर मल्टीप्लाई कर लीजिए, ये बन जाएगा नाइन एन माइनस नाइन, ये जो माइनस का नाइन आएगा इधर लगाकर इसे प्लस कर देंगे तो भी आंसर वही आएगा। अगर आप ये नाइन को सीधा नीचे शिफ्ट कर देते हो ये ऐसे हो जाएगा, ठीक है। हमें मालूम है कि साथ में लगा डिजिट नीचे जाता है, सो इधर क्या बचा एन माइनस का वन, ठीक है। तो ये कट हो रहा है, ये हो रहा है, ये कट हो रहा है थर्टी सेवन पर, थर्टी सेवन पर कट हो रहा है ये, आप कट करके देख लेना। ये आएगा thirty seven is equal to n minus one, ये माइनस का वन इधर प्लस का हो जाएगा, thirty seven plus one is equal to n। तो एन की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास, थर्टी एट आ गई। तो जो उन्होंने पूछा था थर्टी एट आ गई।
तो अब उन्होंने और क्या बोला है कि ये थर्टी एट जो टर्म्स आई हैं इन सभी का सम कितना है। तो सम निकालने का फार्मूला आपको मालूम है, यहाँ पर एन फिल करें, ए फिल करें, डी फिल करें, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, एन फिल करें, ए फिल करें, डी फिल करें। जो स्टूडेंट साथ में कर रहे हैं वो अपनी कॉपी पर मेरे से पहले निकाल दें। तो ये फॉर्मूला मैं यहाँ पर दोबारा लिख रहा हूँ, S N is equal to N by two two A plus N minus one D. अगर इस फॉर्मूले को थोड़ा शॉर्टकट में और इजी सवाल को करना है तो जैसे मैंने कल ब्रेक किया था ना, ऐसे टू ए को आप वैसे भी कर सकते हो। इस टू ए को ए प्लस ए लिखें, उसके बाद प्लस एन माइनस वन ये डी लिखें, बाहर एन बाई टू चल रहा है, ये किसके इक्वल चल रहा है, एस एन के इक्वल चल रहा है। तो ये हमारे पास फॉर्मूला है ए एन का, ए एन का फॉर्मूला ये ना स्टूडेंट, ये देखो ए एन का फॉर्मूला ये A plus N minus one D A N का फॉर्मूला है। तो इसको हम क्या लिख देंगे, ए एन लिख देंगे, ए एन प्लस ये ए हो गया, उसके बाद ये N by two, N by two equal चल रहा है एस एन के। सभी वैल्यू को यहाँ पर फिल करें तो आपका आंसर आ जाएगा। वैसे आप डायरेक्ट फिल करें तो भी आंसर वही आएगा। सो, हमारे पास एस एन कितना है, thirty eight, thirty eight is equal to thirty eight by two, A कितना है सेवनटीन प्लस ए एन आपको मालूम है थ्री फिफ्टी। तो सॉल्व करें तो ये कट रहा है नाइनटीन पर, three thirty eight is equal to nineteen multiply, इनको आप ऐड करें ये आपके पास आएगा थ्री सिक्सटी सेवन। तो जब आप इनको मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास आएगा six thousand nine hundred seventy three आ जाएगा। तो ये स्टूडेंट हमारा करेक्ट आंसर है। सामन समझ में लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, अपने साथियों के साथ शेयर करें, अपना फीडबैक ज़रूर दें। Thank you so much.